यहाँ पर हमको हेयर ड्रायर का प्राइस गिवन है फिफ्टी फोर हंड्रेड जिसमें एट परसेंट वैट इंक्लूडेड है। वैट यानी कि वैल्यू एडेड टैक्स तो हमको इस हेयर ड्रायर का प्राइस बताना है वैट के ऐड होने से पहले। यहाँ पर ये एट परसेंट टैक्स इस प्राइस में इंक्लूडेड है, इसका मतलब कि ये जो फिफ्टी फोर हंड्रेड है, इसमें इस हेयर ड्रायर का प्राइस है टैक्स के ऐड होने से पहले, यानी इस, यानी कि इसका ओरिजिनल प्राइस है प्लस टैक्स अमाउंट है। ओरिजिनल प्राइस हमको निकालना है तो इसको हम एक्स मान लेते हैं और टैक्स की वैल्यू हमको यहाँ पे गिवन नहीं है, लेकिन हमको ये परसेंट में गिवन है। अब टैक्स हम हमेशा ओरिजिनल प्राइस पर निकालते हैं, यानी कि हो जाएगा एट परसेंट ऑफ एक्स, यानी कि eight percent into x, percentage हटाएंगे तो हंड्रेड से डिवाइड कर देंगे इंटू एक्स। ये वैल्यू यहाँ पर पुट करके इसको सॉल्व करेंगे तो हमको एक्स की वैल्यू मिल जाएगी, यानी कि हमको ओरिजिनल प्राइस मिल जाएगा। इसको आगे सॉल्व करते हैं, बट उससे पहले हम इसे नोट कर लेते हैं। यहाँ पे ओरिजिनल प्राइस हमने एक्स माना है और टैक्स अमाउंट हमारा आ गया इसके इक्वल, यानी कि एट एक्स बाई हंड्रेड। अब फिफ्टी फोर हंड्रेड में हमारा ओरिजिनल प्राइस था यानी कि एक्स प्लस टैक्स अमाउंट था यानी कि एट एक्स बाई हंड्रेड, तो ये आ जाएगा इसके इक्वल। अब यहाँ पे एक फ्रैक्शन में है और एक नहीं है, इन दोनों को ऐड करने के लिए इस एक्स का डिनोमिनेटर भी हंड्रेड बनाना पड़ेगा, तो उसके लिए मैं इसको हंड्रेड से डिवाइड कर देती हूँ। डिवाइड किया है तो मल्टीप्लाई भी करना पड़ेगा, plus eight x by hundred, तो ये हो जाएगा hundred x by hundred plus eight x by hundred. अब डिनोमिनेटर सेम है तो न्यूमरेटर ऐड हो जाएंगे hundred x plus eight x, जो कि हमारा हो जाएगा वन हंड्रेड एट एक्स। यहाँ पर हंड्रेड हो रहा है डिवाइड, तो इधर आके ये हो जाएगा मल्टीप्लाई, तो ये हो जाएगा fifty four hundred into hundred, और यहाँ पे वन हंड्रेड एट मल्टीप्लाई हो रहा है तो इधर आके ये डिवाइड हो जाएगा इक्वल टू एक्स। अब यहाँ पे वन हंड्रेड एट और फिफ्टी फोर हंड्रेड दोनों टू, टू से कैंसिल हो जाएंगे, तो इसको कैंसिल कर देते हैं। टू फाइव ज़ा टेन, टू फोर ज़ा एट, टू टू ज़ा फोर बचेगा वन और ये फोर यानी फोर्टीन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू जीरो ज़ा जीरो, टू जीरो ज़ा जीरो। अगेन फिफ्टी फोर और ट्वेंटी सेवन हंड्रेड टू के टेबल में टू से कैंसिल हो जाएंगे, टू टू ज़ा फोर, वन बचेगा यानी फोर्टीन, टू सेवन ज़ा फोर्टीन, टू वन ज़ा टू, टू थ्री ज़ा सिक्स, वन बचेगा और ये जीरो यानी टेन, टू फाइव ज़ा टेन और टू जीरो ज़ा जीरो। अब यहाँ पर ट्वेंटी सेवन और one three five zero three से कैंसिल होंगे, थ्री नाइन ज़ा तो ट्वेंटी सेवन होता है और वन थ्री फाइव जीरो को हम थ्री से डिवाइड करते हैं तो ये आएगा थ्री फोर ज़ा ट्वेल्व, बचा वन, फाइव उतारा, थ्री फाइव ज़ा फिफ्टीन और ये ज़ीरो उतारेंगे तो थ्री ज़ीरो ज़ा ज़ीरो, यानी कि ये आ जाएगा फोर फिफ्टी।
अब यहाँ पर ये नाइन से कैंसिल हो रहे हैं, नाइन वन ज़ा नाइन, नाइन फाइव ज़ा फोर्टी फाइव होता है, तो ये हो जाएगा फिफ्टी, यानी फिफ्टी इंटू हंड्रेड। इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो फाइव लिखेंगे और जितने ज़ीरो है उतने ज़ीरो लगा देंगे, यानी कि तीन ज़ीरो। तो एक्स हमारा आ गया फाइव थाउजेंड, यानी कि hair ड्रायर का जो ओरिजिनल प्राइस है वो है रुपीज़ फाइव थाउजेंड।